नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9NEWS। Maharashtra की राजनीति का कुछ भरोसा नहीं किया जा सकता और पिछले डेढ़ साल से यही चल रहा है। कभी भी सरकार बन जाती है, कभी भी सरकार टूट जाती है, कभी भी किसी भी दल के दो हिस्से हो जाते हैं। शिवसेना को हमने दो हिस्सों में बढ़ते हुए देखा, उसके बाद एनसीपी को हमने दो हिस्सों में बढ़ते हुए देखा। शरद पवार जो एनसीपी में काफ़ी मजबूत माने जाते हैं और कहते हैं कि एनसीपी ऐसी पार्टी है कि शरद पवार के होते हुए उसमें कोई बिगाड़ खाता नहीं हो सकता, लेकिन अजीत पवार ने ये बिगाड़ खाता कर दिया और पार्टी को अलग करके वो मुख्यमंत्री जो है शपथ पद की ले लेते हैं। लेकिन अब यहाँ पर 2024 के चुनाव की तैयारी चल रही है। india alliance का गठबंधन हो चुका है, जो लगातार हुंकार भर रहे हैं कि यूपी से लेकर महाराष्ट्र जहां भी बड़ी-बड़ी सीटें हैं बीजेपी को वहां से हटाएंगे। यहां तक कि 2024 में बीजेपी की सरकार वापस आने नहीं देंगे। और अब इसी के ऊपर यहाँ पर एकनाथ शिंदे जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने दावा किया है कि इस बार जो है 2024 के चुनाव की मटकी जो है बीजेपी ही फोड़ेगी। आपको बता दें, जन्माष्टमी के एक प्रोग्राम में यहाँ पर एकनाथ शिंदे गए थे और उन्होंने यहाँ पर ये बड़ी बात कही। जब उनसे पूछा गया 2024 को लेकर, india alliance को लेकर, तो उन्होंने कहा कितने भी अलायंस वलायंस या गठबंधन बना लीजिए, लेकिन 2024 की जो मटकी फोड़ेगी वो बीजेपी, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2024 के चुनावों की मटकी फोड़ते हुए नजर आएंगे और 2024 का चुनाव एनडीए यहां पर जीतेगी। तो क्या यहां पर एकनाथ शिंदे की जो भविष्यवाणी है वो सच साबित होगी? क्योंकि बीजेपी तो लगातार 2024 चुनाव जीतने के लिए सारे हथकंडे अपनाती हुई नजर यहां पर आ रही है। और यही अटकलें जब लगाई जा रही थी जब अजीत पवार को अपनी तरफ किया था कि एनसीपी मजबूत पार्टी महाविकास आघाड़ी में बन सकती है, कांग्रेस को अच्छा समर्थन की तरफ से मिल सकता है, यहाँ पर जो उद्धव ठाकरे हैं वो भी बड़ा दाव खेल सकते हैं। तो इस पूरे महाविकास आघाड़ी को कमजोर करने के लिए एनसीपी को तोड़ा गया। लेकिन अब india alliance जब से हुआ है तो ताकत यहाँ पे फिर दोबारा बीजेपी, कांग्रेस, एनसीपी और उद्धव ठाकरे के दल की बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में तो बीजेपी घबराई रही है, लेकिन यहाँ पर एक बड़ी भविष्यवाणी एकनाथ शिंदे ने यहाँ पर कर दी है। तो क्या ये भविष्यवाणी सही साबित होगी या ये बीजेपी पर भारी पड़ेगी? क्योंकि बीजेपी के नेता काफी कॉन्फिडेंस में 2000 चुनाव को लेकर दिख रहे हैं और लगातार india alliance का मजाक हर स्टेज पर वो बनाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ देखा जाए तो लगातार बैठक पे बैठक india alliance कर रही है और सारी चीजें जनता की तरफ क्लियर करती हुई नजर आ रही है। और अब अगली मीटिंग में ऐसा कहा जा रहा है कि एजेंडा जो है एक तरीके से मैनिफेस्टो जो है india alliance अपना लेकर आएगी और जनता से सीधी बात करती हुई नजर आएगी। तो देखना होगा 2024 की तस्वीर क्या होती है, क्या भविष्यवाणियां जो हो रही हैं वो सच होंगी या फिर india alliance कोई नया खेल यहां पर करके दिखा देगी। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9NEWS। धन्यवाद।